नमस्कार, जय श्री कृष्णा। आज ग्रहण है, वो भी चंद्र ग्रहण। आज का जो समय है वह सदुपयोग करने का समय है। अगर आप इस समय का सदुपयोग करते हैं तो निश्चित ही साधना में आपको सिद्धि मिलेगी और आप जो चाहेंगे वह कर पाएंगे। नौ घंटे पूर्व ही सूतक लग जाएगा और कई जगह पर लग भी गया होगा सूतक। चलिए, अगर आप सूतक में कुछ नहीं कर पाए तो ग्रहण में ज़रूर कर लीजिएगा। ग्रहण, चंद्र ग्रहण से पहले आपको क्या करना है, आपको स्नान कर लेना है। किसी भी साधना को करने से पहले स्नान करना जरूरी है, क्योंकि पवित्र आप, अगर आप पवित्र, वैसे सूतक से पहले स्नान करना चाहिए, फिर भी अगर सूतक नहीं, सूतक पहले स्नान नहीं कर पाए हो तो चंद्र ग्रहण से पहले स्नान कर लेना है। एक घंटे पूर्व स्नान आपको कर लेना है, क्योंकि सारा नदी और जल का जो है वह पवित्र हो जाएगा, गंगा के समान हो जाएगा किसी भी नदी का। कर लेना है। और एक डेढ़ घंटे की साधना जो रहेगी सूतक काल का, उसमें आपको बैठ कर जितेंद्रिय होकर मन मस्तिष्क में कोई विचार ना चले, सारा विचार शून्य कर दीजिए। शून्य करने के पश्चात अगर आप अपने किसी भी इष्ट या देवी देवता का मंत्र जप करते हो, लगातार जप करते हो, चाहे वो भगवान का मंत्र हो, श्री राम का मंत्र हो, भगवान कृष्ण का मंत्र हो, भगवती दुर्गा का मंत्र हो, तो उस मंत्र के प्रभाव से उस मंत्र का एक पुरस्चरण हो जाता है। क्या हो जाता है? एक पुरस्चरण कंप्लीट हो जाता है। तो आप जो है मंत्र करिए, अच्छे से करिए और विधि विधान इसमें कोई ज़रूरी नहीं है, ना माला आपको लेना है, ना कोई आसन वासन की विशेष प्रकार की है, जो आपके पास उपलब्ध हो बैठ करके आसन लगा करके उत्तर या पूर्व दिशा की तरफ मुख करके और अपने इष्ट का मंत्र या अपना मंत्र, जो भी आपके पास मंत्र उपलब्ध हो, उस मंत्र का फटाफट जप प्रारंभ कर दीजिए। जप के बाद स्नान कर लीजिए, दान कर दीजिए, भगवान नारायण का जप और नाम संकीर्तन कर लीजिए। इससे मंत्र फलीभूत होगा और उस मंत्र से जो जो मंत्र आपने किया है, जो कुछ भी कामना करोगे, कौन सी कामना, जो कुछ भी कामना करोगे वह कामना आपका पूर्ण होगा।